हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल Kaksha ganit में। बच्चों, हम लोग आज integration की एक नए टॉपिक पर पहुंच रहे हैं, khandsa samakalan पढ़ना है, integration by parts. बच्चों, यहां पर दो फलनों का गुणनफल हमें दिया जाएगा। जैसा कि उसका नाम है खंडसा, का मतलब दो खंड, दो खंड, पहला खंड दूसरा खंड, इनका दोनों का गुणनफल, इसीलिए इसका नाम खंडसा रख दिया है और कोई खास बात नहीं। तो यहां पर khandsa samakalan हम कैसे करते हैं कि यहां पर हमें दो फलन दिए जाएंगे और उनका गुणनफल का हमें समाकलन करना होता है। हर प्रश्न, हर प्रश्न आपका इस एक्सरसाइज जो आगे इस वाली एक्सरसाइज में आपको जो प्रश्न मिलेंगे वो हर प्रश्न में एक ही बात मिलेगी, दो फलन मिलेंगे और उन दोनों फलनों के गुणनफल का हमें समाकलन करना है। देखिए, मान लेते हैं कि एक कोई फलन हमारे पास एफ एक्स है और एक कोई फलन हमारा ये जी एक्स है, इन दोनों फलनों के गुणनफल का हमें समाकलन करना है इस प्रकार से। देखो, ठीक बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि इससे पहले वाली एक्सरसाइज में भी कुछ इस प्रकार के प्रश्न थे। जैसे हम आपको याद दिला दें कि आपके पास कुछ प्रश्न इस प्रकार से थे कि sine x into cos x into d x, देखो ध्यान दें, इस प्रकार से प्रश्न थे ना। तो यहां पर एक फलन साइन एक्स है, एक फलन कॉस एक्स है, दो फलन के गुणनफल का यहां भी हम फॉर्मूला लगा सकते हैं। लेकिन याद रखिए यहां पर क्या था, हमने खंड ये इसमें इसमें हमने प्रतिस्थापन विधि अप्लाई कर दी थी। हो सकती है क्योंकि यहां पर हम अगर साइन एक्स को टी मानते हैं तो उसका अवकलन कॉस एक्स dx बराबर dt होता है, इसको हम dt लिख देते थे और इसको t लिख देते थे, तो t इंटू डी टी करके हम इसको हल कर लेते थे, ऐसा था ना। यहां पर आपको इस प्रकार का प्रश्न नहीं मिलेगा कि एक फलन को हम अगर t माने तो उसका अवकलज दूसरा बन जाए, दूसरा फलन अवकलज बन जाए, इस प्रकार का सवाल नहीं होगा। यदि होता है तो उसको आप उस पैटर्न से भी लगा सकते हो, इसको भी याद रखिए, ठीक है। तो यहां पर दो फलन हमें यहां दिए गए हैं, पहला फलन ये है, दूसरा फलन ये है। तो दोनों फलनों के गुणनफल का अगर हमें समाकलन करना है तो उसके लिए आपको फॉर्मूला याद रखना है। ये देखो, एक फलन तो आपको ज्यों का त्यों रखना है, जिसको आप फर्स्ट मानोगे उसको ज्यों का त्यों रख दें। अभी हम आपको यह भी बताएंगे कि इन दोनों में से किस फलन को हम फर्स्ट फलन मानेंगे और किस फलन को हम सेकंड फलन मानेंगे, ठीक है। अभी बताएंगे थोड़ी देर के लिए, पहले इसको फॉर्मूला समझ लें। तो यहां से हमने मान लिया कि ये आपका एक पहला फलन है, ये हम यहां पर इसको दूसरा फलन ले, तो हम क्या करते हैं, पहला फलन ज्यों का त्यों रखेंगे और फिर इसके बाद में सेकंड वाला जो फलन है उसका हम क्या करेंगे, मतलब gx का समाकलन करेंगे। फर्स्ट फलन ज्यों का त्यों इंटू सेकंड का समाकलन कर दें, ठीक है। इसके बाद यहां पर माइनस का चिन्ह लगाओ और फिर इसके बाद में समाकलन का निशान लगा दो। फिर फर्स्ट वाले का जो फर्स्ट फलन है इसका हम अवकलन कर दें, मतलब d over d x f x, f x जो फर्स्ट फलन है ना, एफ एक्स फर्स्ट है ना, इसका हम क्या कर दें, अवकलन कर दें, फर्स्ट का अवकलन कर दें और इनटू में सेकंड वाले का समाकलन, सेकंड का समाकलन मतलब जी एक्स का हम यहां समाकलन कर दें और इस पूरे का जो गुणनफल होगा उसका दोबारा से फिर समाकलन करना है। तो याद रखिए फर्स्ट फलन ये है, सेकंड का समाकलन माइनस फर्स्ट का अवकलन सेकंड का समाकलन, इन दो सभी का गुणनफल का फिर से समाकलन करना है। फर्स्ट फलन सेकंड का समाकलन माइनस फर्स्ट का अवकलन सेकंड का समाकलन का समाकलन, ऐसे याद रखिए इसको, ठीक है। कोई समस्या? फर्स्ट फलन सेकंड का समाकलन माइनस फर्स्ट का अवकलन सेकंड का समाकलन और पूरे का गुणनफल का फिर से समाकलन, ठीक है। इतनी बात याद रखिए, बड़े आराम से पूरी एक्सरसाइज आपकी हल हो जाएगी, ठीक है। जो अब तक आपने फॉर्मूले पढ़े हैं उनका तो यूज करना ही करना है, लेकिन मोस्टली हर प्रश्न में आपको ये गुणनफल के रूप में, दो फलनों के गुणनफल के रूप में पूरी एक्सरसाइज के प्रश्न मिलेंगे, ठीक है। तो आपको इस एक किसी फलन को हमें फर्स्ट मानना है, किसी एक को सेकंड मानेंगे। भैया पहला एक तो हम चुन लेंगे, दूसरा अपने आप सेकंड हो जाएगा। तो बस पहला फलन चुनने के लिए एक आपको ट्रिक याद रखनी है। अभी बताएंगे कौन सी ट्रिक है जिसको आप, जिससे ये पहचान लोगे कि कौन सा फलन हमारा फर्स्ट फलन है, पहला फलन कौन सा है। चलो यही बता देते हैं आपको। देखो पहला फलन और दूसरा फलन में से कैसे निर्धारण करोगे कौन सा फलन पहला है। देखो एक शब्द हम यहां पर चुनेंगे आईलेट, I L A T E, ये देखो आईलेट। इस आईलेट का मतलब समझें, आईलेट का मतलब है इनवर्स। देखो ये आई मतलब इनवर्स, इनवर्स का मतलब समझते हो है ना, इनवर्स, चलो लिख दें इनवर्स, ठीक है, ये इनवर्स हो गया। अच्छा इसका मतलब बता दो ये क्या है, इसका मतलब बताओ, ये है आपका लॉगरिथम, ये क्या है, लॉगरिथम फलन। अच्छा इसके बाद ये क्या है, ये आपका एल्जेब्रिक फलन है, एल्जेब्रिक फलन है, ठीक है। इसका मतलब ये देखो ये टी मानी क्या है, टी मतलब है ट्रिग्नोमेट्रिक, और ये आपका जो लास्ट में लिखा हुआ है ये है एक्सपोनेंशियल, एक्सपोनेंशियल जो होता है ई की पावर, जिसको चरघातांकी कहते हैं, तो ये आपका चरघातांकी कोई फलन है। तो यहां से अगर इनवर्स फलन हो या लॉगरिथम फलन हो या एल्जेब्रिक फलन हो या ट्रिग्नोमेट्रिक फलन हो या फिर एक्सपोनेंशियल फलन है, तो इनमें से जो पहले आता है उसको हम फर्स्ट फलन मानेंगे। सीधी सीधी बात है कि इनमें से जो पहले आता है उसको हम क्या करेंगे, फर्स्ट मानेंगे, फिर इसके बाद जो बचेगा वो अपने आप सेकंड हो जाएगा, ठीक है। अभी एक क्वेश्चन लेंगे, उसमें आपको समझ में आ जाएगा कि कहां से किस फलन को हमें पहला मानना है, किसको हम दूसरा मानेंगे, ठीक है।
चलो यहां पर पहला प्रश्न लेते हैं, 7.6 एक्सरसाइज का पहला प्रश्न है और इसमें लिखा है x इंटू साइन एक्स, इसका हमें क्या करना है, समाकलन। ऐसे देखो इसको i बराबर लिख लें। बच्चों जैसा कि हमने आपको अभी बताया कि यहां पर हमें दो फलन मिलते हैं, तो देखो भैया दो हैं या नहीं, ये पहला फलन है, ये दूसरा फलन है, है ना, दो फलन। तो इसमें से हमें पहला कौन मानना है, इसको माने या इसको माने, कौन सा पहला माने, इसका हमने आपके, इसके लिए हमने आपको एक शब्द बताया आईलेट। क्या बताया, I L A T E. बच्चों यहां पर देख सकते हो कि क्या इन दोनों फलनों में से कोई इनवर्स फलन है? बिल्कुल नहीं है, कोई इनवर्स फलन नहीं है। तो चलो इसकी बात खत्म। क्या लॉगरिथम फलन है? इन दोनों फलनों में से कोई भी फलन लॉगरिथम नहीं है, काम खत्म। अब आते हैं एल्जेब्रिक फलन पर। यहां आप देख सकते हो ये पहला फलन जो है ये वाला, ये एल्जेब्रिक फलन है। तो हमने बताया कि जो इनमें से पहले नंबर पर आए उसको हम पहला फलन लिखेंगे। तो भैया ये आपका पहला हो गया और ये आपका अब बचा है सेकंड, तो इसको हम दूसरा फलन लिख दें। ठीक है, सीधी सी बात है, पहला फलन ये हो गया, दूसरा ये हो गया। अगर आप ये पहला मानोगे, ये दूसरा मानोगे तो बात हमारी कभी नहीं बनेगी। याद रखिए इन दोनों में से आईलेट के अनुसार जो भी पहले आता है उसको हम फर्स्ट मानेंगे और फिर जो बचेगा वो सेकंड हो जाएगा। ठीक है, चलो यहां पर अब इसका देखो अप्लाई करोगे, सूत्र का अप्लाई कैसे करते हैं। फर्स्ट फलन हमें ज्यों का त्यों रखना है, देखो x ज्यों का त्यों। अब सेकंड वाले का समाकलन कर दो, साइन x का यहां पर समाकलन x के सापेक्ष कैसे लिखोगे, integration sine x into d x. First फलन ज्यों का त्यों, सेकंड का समाकलन, माइनस का निशान लगा दो, फिर समाकलन का निशान लगाओ और इसके बाद पहले वाले का जो पहला फलन है उसका अवकलन कर दो, x का अवकलन। ठीक, x का अवकलन कैसे लिखोगे, x का x के सापेक्ष अवकलन एक होता है, वो तो हो ही जाएगा भैया, dx बटे dx है ना, एक हो जाएगा। तो पहले का अवकलन और ये सेकंड वाला जो है sin x, इसका हम यहां पर समाकलन कर दें और ये ब्रैकेट बंद करके इनटू में dx लिख। अब बता दो भाई, पहला फलन सेकंड वाले का समाकलन माइनस पहले वाले का अवकलन सेकंड वाले का समाकलन इंटू dx, सिंपल बात है। आगे आओ भाई, x इंटू देखो sin x का अगर समाकलन करेंगे तो हमें यहां पर माइनस cos x मिलेगा। sin x का समाकलन माइनस cos x होता है ना, तो फर्स्ट ये ज्यों का त्यों हो गया, इसका हमने समाकलन कर दिया। अब आती है माइनस का निशान लगा दो, देखो अभी इसको नहीं बोलोगे, ये समाकलन का निशान है। अब देखो फर्स्ट का अवकलन जब हमने किया, x का अवकलन x के सापेक्ष हमें एक मिल गया, इंटू साइन x का समाकलन माइनस cos x लिख दें और इंटू dx हमने बताया कि ये पूरा जो भी गुणनफल आएगा इसका हमें फिर से समाकलन करना है।
चलो यहां कर देते हैं minus x into cos x, इसका इसमें मल्टीपल। यहां देखिए इस माइनस को इस माइनस से मल्टीप्लाई करोगे प्लस हो जाएगा और समाकलन यहां लिखोगे कॉस एक्स इंटू में डी एक्स, ठीक है। और आगे देखो माइनस एक्स इंटू में कॉस एक्स और प्लस, अब बता दो भाई कॉस एक्स का समाकलन क्या होता है, आपको पता है साइन एक्स होता है, और बस एक कांस्टेंट लगाओगे आपका ये आंसर आ जाएगा minus x into cos x plus sine x और प्लस कांस्टेंट, ठीक है। ये हो गया देखो पहला क्वेश्चन, बड़े आसान से आप पढ़ोगे। हमने बताया कि आपको आईलेट के अनुसार से पहले नंबर ये समझना है कि इसमें से पहला फलन कौन मानेंगे। आईलेट के अनुसार से जो भी उस सीरियल से पहले नंबर पे आएगा उसको पहला फलन लिखोगे और फिर बचा हुआ दूसरा फलन अपने आप हो जाएगा। तो यहां अप्लाई करना है, देखो फर्स्ट फलन ज्यों का त्यों, सेकंड का समाकलन माइनस फर्स्ट का अवकलन सेकंड का समाकलन, इस पूरे का फिर से समाकलन करना है, ठीक है। तो x ज्यों का त्यों, sin x का समाकलन माइनस cos x लिख दिया, फिर माइनस और फर्स्ट का अवकलन देखो x का x के सापेक्ष अवकलन एक होता है और ये sin x का समाकलन माइनस cos x और इस पूरे का फिर से हम यहां पर समाकलन करेंगे। तो यहां पर देखो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और cos x का समाकलन यहां पर क्या लिखोगे, cos x का समाकलन sin x। इतनी बात ठीक है।
तो वीडियो को लाइक ना किया हो तो लाइक जरूर कर दें, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में।